अगर आपके पास भी पुरानी टॉवल कुछ इस तरीके से पड़ा हुआ है और बहुत ही प्यारा सा कलर है तो आप इसको बिल्कुल भी मत फेंकिए। आप इसका बहुत ही काम की चीज़, बहुत ही महंगा वाला चीज़ बना के तैयार कर सकते हो। तो दोस्तों welcome है आप सभी का हमारे इस न्यू वीडियो में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ एकदम बढ़िया होंगे। तो मैंने टॉल जो है पुरानी तौलिया होती है ना, उसको यूज आप कई तरीके से कर सकते हो, टेबल के ऊपर, फ्रिज के ऊपर। जैसा कि मैं फ्रिज के ऊपर इसको बिछा तो दी हूँ, लेकिन मेरी फ्रिज की हालत देख सकते हैं। कितना भी आप सोच लो ना कि आपका जो फ्रिज है एकदम से साफ़ सुथरा रहे, ऊपर वाली जो एरिया है एकदम से क्लीन रहे, लेकिन नहीं हो पाता है, खासकर जब आपके पास छोटे छोटे बच्चे हों तब। तो यहाँ पे देख सकते हो सारे सामान इधर उधर फैले हुए हैं। तो आज मैं इन्हीं तौलियों को यूज करके बहुत ही प्यारा सा चीज़ बनाने वाली हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, फटाफट इन सारी चीज़ों को गायब करते हैं। और आप लोग देख सकते हैं बहुत ही लांग है ये। तो यहाँ पे जितने भी सामान हैं इनको हम यूँ चुटकियों में करते हैं गायब और एकदम से क्लीन करते हैं। ये देखिए, तो ये सारी चीज़ गायब हो चुकी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस टॉवल को उतार लेंगे। उतारने के बाद इसको हम नीचे प्रॉपर सेट से कर लेंगे, फैला लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से मैं इसको फैला दूंगी। फैलाने के बाद यहाँ पे मैं साइड साइड थोड़ा थोड़ा मोड़ दूंगी। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे दो कलर में है ये तौली, बहुत ही प्यारा सा कलर है एकदम से ब्लू। तो खासकर हम उन तौलियों को अक्सर यूज नहीं करते हैं जो बहुत सारी तौलियाँ ऐसी होती है जो पानी को अच्छे से ऑब्जर्व नहीं करती हैं, सोखती नहीं है। तो ऐसे ही कुछ इस तौली का भी हालत है। तो मैं इस तौली को अपने फ्रिज के ऊपर ऐसे ही बिछा दी थी, लेकिन हमारे फ्रिज की जो हालत थी वो एकदम से ख़राब हो रही थी। उसके ऊपर बहुत सारे सामान थे, लेकिन मैं इन्हीं तौलियों को बहुत ही प्यारा सा फ्रीज कवर बना के रेडी करूँगी, जिससे हमारे जितने भी सामान है सारे के सारे सामान ऑर्गेनाइज रहे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं फैला दी हूँ। आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा इस तरीके से सिलाई करते हुए पॉकेट बना लेना है। तो चलिए हम सिलाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं सिलाई मशीन से सिल ले रही हूँ, आप हाथों से भी इस तरीके से इसको अटैच कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैं प्रॉपर टू टू राउंड कर दे रही हूँ। वैसे भी ये तौली काफ़ी ज़्यादा मोटी है तो बहुत ही बढ़िया से ये काम कर जाएगी अगर आप एक ही सिलाई करोगे तो भी। तो यहाँ पे मैं अच्छे से पॉकेट बना के रेडी कर ली हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं टोटल मेरे पास से आठ पॉकेट बन के मिला हुआ है। तो यहाँ पे मैं चार चार पॉकेट बनाई हूँ, क्योंकि तौली जो थी बहुत ही बढ़िया थी, बहुत ही लंबी चौड़ी थी। दोस्तों अगर हम फ्रीज कवर मार्केट में लेने जाएंगे तो हमें ढाई तीन सौ का मिलेगा, लेकिन आप घर के पुराने कपड़ों का, पुराने तौलियों का यूज करके आप इस तरीके से बहुत ही प्यारा सा फ्रीज कवर बना के रेडी कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे मैं इसको जो है फ्रिज के ऊपर बिछा दे रही हूँ। अब जो सारे चीज़ हमारे फ्रिज के ऊपर पड़े हुए थे, बिखरे हुए थे इधर उधर, जो देखने में बहुत ही ज़्यादा गंदे दिख रहे थे, वो सारी चीज़ें इस पॉकेट में ऑर्गेनाइज हो जाएंगी। अभी आप लोग देख सकते हैं फ्रिज हमारे के ऊपर एक भी सामान नहीं, जितने भी सामान फ्रिज के छोटे बड़े जो भी चीज़ें थी मैं सारा का सारा इस तरीके से पॉकेट में ऑर्गेनाइज कर दूंगी। देख सकते हैं सारा का सारा जो है दिख भी नहीं रहा है और चीज़ें भी ऑर्गेनाइज हो गई हैं। इससे दो फायदे हो गए, एक तो इस पॉकेट में आपकी सारी चीज़ें आसानी से आपको मिल भी जाएंगी, दूसरा क्या रहेगा, आपका जो फ्रिज है एकदम से मेसी मेसी पड़ा हुआ था वो भी एकदम से क्लीन रहेगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैं इस तरीके से रख दी हूँ। उधर के साइड भी सेम पॉकेट है, आप उधर के साइड भी बहुत सारी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करके रख सकते हो। एंड ऊपर का जो एरिया है एकदम से क्लीन रहेगा। अब आपके फ्रिज के ऊपर जो फालतू के सामान पड़े हुए थे या जो भी छोटे मोटे चीज़ें जो थी डेली यूज के वो बिखरे हुए थे, वो सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज हो गई हैं। अब आप इसके ऊपर कोई फ्लावर पॉट रख दीजिए या कोई भी इस तरीके से डॉल रख दीजिए या टेडी बियर, जो भी आपके पास हो, आप इस तरीके से फ्रिज के ऊपर रख देंगे तो देखने में बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगेगा। I hope ये छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब के साथ शेयर करना। मिल।